पॉइज ने लगातार तीन मैच जीते हैं और निजिलेंड नास्ट मैच है वो गाइस हारी इंडिया के दवारा डेविड वॉर्नल ऑस्ट्रीलिया के फॉर्म में हैं काफी अच्छा केल रहे हैं और उन्हें लगातार संचुरी लगाई हैं यह मैच कहा होने वाला है यह दूनों को सपोर्ट करती हैं चेस करने वाली टीमने ज्यादा तर यहां मैच जीते हैं तो कौन जीतेगा है माच गाइस फाइनल रिपोर्ट आपको हमारे टेलीग्राम चेनल मिलेगी जो की है M. King Sports जिसका link आपको हमारे comment box पे मिले और about section में तो guys M. King Sports को like and subscribe पीचे चले guys अब हम बात करते हैं कि Australia versus New Zealand इसमें Dream 11 या जो fantasy league लोग खेलते हैं उसमें कौन से team लगानी चाहिए तो guys अब चली हम इसका detail analysis करते हैं कि top players Australia के कौन है पहले है David Warner, दूसरे है Glenn Maxpin, तीसरे है Adam Zempa और Mitchell Marsh, but guys यहाँ पे जो dark horse थाबित हो सकते हैं इस match के अंदर guys वो है Steve Smith, तो guys आप जरूर Steve Smith को captain wise captain बनाएगा और दूसरे जो dark horse थाबित हो सकते हैं वो है Josh Hazelwood, और guys एक और player कमाल करके दिखा सकते हैं इस pitch पे, उनका नाम है Cameron Green, अब बात करते हैं जिलेंड की, वो है Darryl Mitchell, Trent Bol, Matt Henry, Locky Ferguson, Rachit Ravindra या इस pitch पे कमाल कर सकते हैं guys, Rachit Ravindra इनको आप जरूर team में अपने captain wise captain बनाएगा और साथ में guys यहाँ पे आपको कहीं ना कहीं Devon Conway भी कमाल करते देखे जासे, final team telegram पे मिलेगी, तो हमारे channel को like and subscribe करने के लिए, thank you guys and इस video को आप spread कीचिए